Hello everyone, welcome to Parcham classes. This is your mentor Aarsu Kakkar. उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत बढ़िया हो, खुश हो, स्वस्थ हो। इस पर्टिकुलर सेशन में हम जो भी आपने पिछले एक हफ्ते में कवर किया है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो भी रही है, appointments, awards, national, state, defence, science and tech, index, sports, है ना, तो ये सारी की सारी रिवीजन एक हफ्ते की इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर करेंगे ताकि आपकी क्विक रिवीजन हो जाए और साथ ही साथ फिर सेशन के एंड में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी लेंगे, राइट। शुरू करते हैं इस पर्टिकुलर सेशन को, लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहले ही दे देती हूँ कि इस सेशन की PDF आपको parcham classes डॉट इन पर, जो parcham classes की वेबसाइट है, वहां मिल जाएगी। जिन बच्चों के पास PDF बैंक है या फिर करंट अफेयर सब्सक्रिप्शन उन्होंने ले रखा है तो आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली इसकी PDF ऐड हो जाती है और वो मिल जाएगी, जिसमें daily current affair, weekly, monthly, six month, yearly current affairs की PDF ऐड हो जाती है। ठीक है, शुरू करते हैं आज का सेशन, जिसमें हम पहले देख लेते हैं फर्स्ट ऑफ January से सेवेंथ ऑफ January तक में इंपॉर्टेंट डेज कौन-कौन से रहे हैं। तो फर्स्ट January अपने आप में एक तो न्यू ईयर होता है और साथ ही साथ first of January is DRDO foundation day. तो sixty sixth defence research and development organisation foundation day था ये वाला first of January. Chairman DRDO के doctor Samir V Kamat and DRDO was founded in 1958। फिर फोर्थ ऑफ January को होता है वर्ल्ड ब्रेल डे। 2019 से ये दिन को हम ऑब्जर्व करते आ रहे हैं, जो ब्लाइंड होते हैं उनके एसोसिएटेड ब्रेल लैंग्वेज, ताकि वो भी पढ़ सके। So it is for that. ठीक है, ये थे दो ही दिन थे अभी। और फिर उसके बाद जो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुई हैं एक हफ्ते में, वो मैं आपको एक लिस्ट दे रही हूँ कंसाइज फॉर्मेट में, ताकि आपकी रिवीजन जल्दी हो जाए। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर देखो कि who took charge of southern naval command in Kochi, तो यहाँ पर नाम है वाइस एडमिरल वी श्रीनिवास और इन्होंने सक्सीड किया वाइस एडमिरल एम पे एम ए हम्पी होली जी को। फिर उसके बाद अगर आपसे सवाल आ जाए कि president of T I T I E the Indus entrepreneurs Hyderabad कौन है, श्रीनी चंदू पातला जी। ठीक है, इन्होंने रिप्लेस किया है राशिदा जी को। फिर उसके बाद अगर आपसे पूछें कि MD and CEO of the federation of association in Indian tourism and hospitality कौन है, Puneet Chhatwal ji. Ministry of external affair के स्पोक्स पर्सन किन्हें अपॉइंट किया गया है, Randhir Jaiswal. Flag officer of western naval command who took charge, vice admiral Sanjay Jasjeet Singh. Vice chief of naval staff कौन है, vice admiral Dinesh K Tripathi. Director on board of federal reserve bank कौन है, राजीव शाह। ठीक है, और साथ ही साथ एक और अपॉइंटमेंट है, सेक्रेटरी जनरल ऑफ बिम्स्टेक किन्हें अपॉइंट किया गया है, basically she is the ambassador Indra Mani Pandey, right. तो ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स रही हैं। अब यहाँ पर ना मैंने आपके लिए एक सवाल रखा है। देखो, ये आपको पता है कि नेवी की तीन कमांड जो होती हैं, हर एक का कंट्रोल अपने जो भी कमांडिंग इन चीफ हैं उनके पास होता है। अब जैसे वेस्टर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर मुंबई में है, सदर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर कोची में है और ईस्टर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम के अंदर है। आप मुझे ये बताओगे कि ईस्टर्न नेवल कमांड जो कि विशाखापट्टनम में जिसका हेडक्वार्टर है उसके commanding in chief flag officer कौन है? ठीक है, दो तो हमने पढ़ी लिए, वेस्टर्न और सदर्न, आप ईस्टर्न वाला बता दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अवार्ड्स देखते हैं जो इंपॉर्टेंट अवार्ड्स रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप एसएससी जनरल अवेयरनेस के लिए टारगेट कर रहे हो, 2024 को टारगेट कर रहे हो, तो parcham classes आपके लिए कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स लेकर आया है जिसमें polity, economics, history, science, geography, static GK हर एक चीज कवर हो जाएगी। आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, PDF भी मिलेंगी जो कि डाउनलोडेबल फॉर्मेट में होंगी, प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस के लिए लाइव लेक्चर्स होंगे, डिटेल्ड पीवाईक्यू डिस्कशन होगी और साथ ही साथ टेन मॉक पेपर्स जो है वो भी आपको सॉल्व करने के लिए दिए जाएंगे। कोई डाउट होता है फिर भी अगर कोई भी क्वेरी है तो आप parcham classes से पूछ सकते हो। कैसे कांटेक्ट कर लेना, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप भी कर सकते हो या फिर अपनी query parcham classes zero six at Gmail dot com पे डाल दीजिएगा। ठीक है जी, अवार्ड्स पे चलते हैं। तो यहां पर आप देख सकते होंगे वसंत लक्ष्मी जी को ऑनर किया गया है विद नृत्य कला निधि अवार्ड। कहां पर? Seventeenth dance festival of the music assembly Chennai के अंदर। ये जो अवार्ड है हर साल दिया जाता है in the field of dance by Madras music academy. ठीक है, फिर उसके बाद आप इनकी तस्वीर देख रहे हो, अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट से सिलेक्ट किए गए हैं जिनका नाम है बिसाती भारत फ्रॉम अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट। किस लिए सिलेक्ट किया गया है? नेशनल यूथ अवार्ड 2024 के लिए। ये अवार्ड कौन सी मिनिस्ट्री देती है? Union ministry of youth affairs and sports. जिन्होंने भी यूथ डेवलपमेंट वाले एरिया में सर्व किया हो तो उन वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशंस को या उन इंडिविजुअल्स को दिया जाता है। और ये अवार्ड इस बार 12 जनवरी को दिया जाएगा during twenty seventh national youth day. Twenty seventh national youth day कब होता है? ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को। And we will be commemorating the birth anniversary of इस दिन स्वामी विवेकानंद जी। तो ये अवार्ड कहां दिया जाएगा? नासिक, महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किसे मिला? प्रोफेसर बी आर कंबोज को prestigious M S Swaminathan award दिया गया है। उनका जो भी कंट्रीब्यूशन रहा है as the scientist in the field of agronomy, उसको रिकॉग्निशन देते हुए। अगर मैं बात करूं प्रोफेसर बी आर कंबोज की, तो ये वाइस चांसलर है of Chaudhary Charan Singh Haryana agricultural university. ये जो अवार्ड दिया गया है ये किसने दिया है? गवर्नर ऑफ कर्नाटका। कौन? थावर चंद गहलोत जी ने ये दिया। कहां पर दिया, कौन सी सेरेमनी में? That was held at international conference on one health one world. तो ये जो कॉन्फ्रेंस है ये कहां हुई?
Rajmata Vijay Raje Scindia agricultural university Gwalior Madhya Pradesh के अंदर, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन अवार्ड के बारे में बताऊं तो 2004 में ये अवार्ड इंस्टीट्यूट किए गए थे। ये बाइनियल अवार्ड है, दो साल में एक बार दिए जाते हैं and constituted by retired Indian Council of Agricultural Research Employees Association और नुजीवेडु सीड्स लिमिटेड। इसके अंदर दो लाख का प्राइज मिलता है, मेडल होता है, साइटेशन होता है और ये अवार्ड हर किसी के लिए, it is open to all irrespective of कि उनकी क्या नेशनैलिटी है, ठीक है। अब चलते हैं बुक्स कैटेगरी में। तो जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उसमें पहली जो न्यूज़ है वो ये है कि तिरुचि विजिट पे prime minister was presented with coffee table book on Srirangam. So ये जो बुक है, पार्टी के राज्य प्रमुख ने तिरुचि यात्रा के दौरान पीएम मोदी को श्रीरंगम पर कॉफी टेबल बुक भेंट की। द बुक नाम क्या है? Srirangam the resplendent kingdom of Rangaraj by which publication? Hindu group of publication. ये लॉन्च करी गई थी कब? During Vaikuntha Ekadashi festival at Ranganatha Swamy temple in Srirangam, तेईस दिसंबर को। ये डेट ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। ये बेसिकली बुक कैप्चर करती है जो श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल की यूनिकनेस है, उसका आर्किटेक्चर है, रिच रिलीजियस और कल्चरल ट्रेडिशंस, फेस्टिवल्स, तो ये सब कुछ इस बुक के अंदर है, ठीक है। अब चलते हैं ऑबिचुरीज कैटेगरी पे। तो यहाँ पर आप एक तस्वीर देख सकते हो, एक famous scholar, folklore expert passed away in Mangalore Karnataka और इनका नाम है अमृत सोमेश्वर जी। इन्हें बहुत ही अवार्ड, बहुत अवार्ड्स इन्होंने जीते हैं। भाषा सम्मान award of Sahitya Akademi, Gaurav Shri award of Karnataka Sahitya Akademi 2020 के अंदर। अब रही बात भाषा सम्मान अवार्ड की, 1996 के अंदर साहित्य अकादमी के द्वारा ये अवार्ड एस्टैब्लिश करे गए थे और ये अवार्ड राइटर्स को, स्कॉलर्स को, एडिटर्स, कलेक्टर्स, परफॉर्मर्स, जिन्होंने भी इन सबको रिकॉग्नाइज करता है, जिन्होंने भी कंट्रीब्यूट किया हो to the development, modernisation, enrichment of their respective languages. Ved Prakash Nanda passed away, जो कि एक जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है लिटरेचर में, एडुकेशन में, इंटरनेशनल लॉ में। सो प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा का निधन हो गया। 2018 में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड रिसीव हुआ था, ठीक है। अब चलते हैं हमारी इंपॉर्टेंट नेशनल न्यूज पे, जो इस हफ्ते की नेशनल न्यूज रही है। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी ने इनॉग्रेट किया क्या? पंचायत से पार्लियामेंट तक प्रोग्राम। पंचायत से पार्लियामेंट तक, पिक्चर में आपको काफी लेडीज दिख रही होंगी, विमेन्स दिख रही होंगी। तो ये जो पंचायत से पार्लियामेंट तक प्रोग्राम है, ये इसका मकसद क्या है? इसका मकसद है विमेन को एम्पावर करना, सपोर्ट करना, जो ग्रास रूट लीडर्स रही हैं। सो ये प्रोग्राम पार्लियामेंट ने होस्ट किया किसके लिए? 500 विमेन रिप्रेजेंटेटिव जो रही पंचायत राज इंस्टी-, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की, अर्बन लोकल बॉडीज की, right. So it was hosted by the parliament for these 500 women representatives. कहां पर? एट संविधान सदन न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूट किया है सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन। ओके, इसके चेयरमैन कौन होंगे? तो पहले आपको नाम ध्यान में रखना है, डॉक्टर अरविंद, अरविंद पनगड़िया जी। ये जो सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन है इसको प्रेसिडेंट का अप्रूवल मिल गया और ये आर्टिकल 280 क्लॉज 1 के तहत इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जी जो कि मैंने बताया इसके चेयरमैन होंगे, फॉर्मर वाइस चेयरमैन रह चुके हैं नीति आयोग के। और इस कमीशन ने किसने किसे अपॉइंट किया है एज सेक्रेटरी? वो है Ritwik Ranjan Pandey has been appointed as secretary to the commission. अब बात आती है कि ये कमीशन करेगी क्या। ये जो कमीशन है ये सजेस्ट करेगी कि जो पैसा कमा रहे हैं टैक्सेस के थ्रू उसे कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में शेयर किया जाएगा for the 5 years starting from April 2026। तो वो अपने सजेशन देगी कमीशन बाय अक्टूबर 2025, ताकि फिर इसको बजट प्लान्स 2026-2027 के अंदर इनकॉर्पोरेट किया जा सके। और साथ ही साथ ये कमीशन जो है it might also took a look at कि कैसे फंड्स करंटली एलोकेट किए जा रहे हैं for managing disasters as per the rules that were laid under disaster management act 2005। और फिर ये कमीशन जो है ये अपने सजेशंस प्रोवाइड करेगी, अच्छा कैसे फंड्स को आप बेटर यूज कर सकते हो डिजास्टर्स को हैंडल करने के लिए। ठीक है, सागर परिक्रमा फेज 10, कौन सा फेज? फेज 10। ये इवेंट ऑर्गेनाइज हुआ, कब हुआ? फर्स्ट जनवरी से सिक्स्थ ऑफ जनवरी तक। इसमें कौन कौन सी वेरियस लोकेशंस रही हैं जुड़ी हुई? आंध्र प्रदेश और पुडुचेरी। इस इवेंट के अंदर किसने पार्टिसिपेट किया? Union minister for fisheries, animal husbandry and dairying Purushottam Rupala ji. And इस पर्टिकुलर सागर परिक्रमा के दौरान किसान क्रेडिट कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए to beneficiaries like fisherman, aqua farmers और बाकी जो भी स्टेक होल्डर्स हैं। ठीक है, 2023 national street food festival, Delhi तो वैसे ही अपने फूड के लिए बहुत फेमस है, अब बाकी स्टेट वाले नाराज मत होना कि हमारे यहाँ का खाना, खाना सबका अच्छा होता है। फूड फेस्टिवल के लिए दिल्ली बहुत फेमस है। 2023 national street food festival conclude हुआ न्यू दिल्ली में। ये पहला zero waste street food festival है इंडिया का। किसने ऑर्गेनाइज किया? National association of street vendors of India. ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब चलते हैं एक स्कीम पे। सिंप्लीफाइड सर्टिफिकेशन स्कीम के अंदर ministry of communication expands the scheme for 37 products, यानी कि 37 और प्रोडक्ट्स ऐड हो गए हैं under this particular certification scheme. ये क्या है पूरी इंफॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगी। पहले ये देख लो, telecommunication engineering centre of department of telecommunication, इसने क्या किया है? इसने 37 और नए प्रोडक्ट्स को लेकर आया है under this simplified certification scheme. चीजें मतलब अगर आपको सर्टिफिकेशन लेना है इन प्रोडक्ट्स का तो चीजें और सिंपल हो जाए, मतलब आपने कोई भी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट है आपके पास तो उसका क्वालिटी और एक्स वाई जेड बहुत सी चीजें होती है और उसके लिए आपको सर्टिफिकेशन चाहिए होता है। तो ये इसमें क्या होगा, अब इस सर्टिफिकेशन प्रोसेस से जो time that is taken for certification वो कम हो जाएगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ गया। तो पहले जहां आठ हफ्ते लगते थे सर्टिफिकेशन के लिए, वहां सिर्फ दो हफ्ते लगेंगे। तो अभी पहले जो लिस्ट थी उसमें जो प्रोडक्ट्स के लिए ये था वो कम थे प्रोडक्ट्स, अब टोटल प्रोडक्ट्स जो हैं इस स्कीम के अंदर बढ़ के हो गए हैं 49। जैसे कि media gateway, IP security equipments, ये सारे प्रोडक्ट्स हैं, आईपी टर्मिनल्स, ऑप्टिकल फाइबर और केबल, तो ये प्रोडक्ट्स इंक्लूड। ठीक है, आगे चलते हैं PLI scheme, production linked incentive scheme. Automobile industry की जो पीएलआई स्कीम है उसको सरकार ने एक साल तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है और साथ में कुछ पार्शियल अमेंडमेंट्स भी करे हैं। ये अनाउंसमेंट किसने करी है? मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज इससे जुड़ी हुई है। किस लिए किया है? क्लैरिटी लाने के लिए, कुछ फ्लेक्सिबिलिटी लाने के लिए to PLI scheme. Production linked incentive, production करो और उस प्रोडक्शन पे बेस्ड लिंक्ड आपको इंसेंटिव दिए जाएंगे। पर्पस क्या है? Made in India. पर्पस क्या है? बाहर से चीजों को नहीं लाना पड़े। पर्पस क्या है? यहां पर मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट किया जाए, इसलिए हमारे पास ये पीएलआई स्कीम है। तो यूनियन कैबिनेट ने पीएलआई स्कीम ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए 2021 में अप्रूव करी थी। इसका बजटरी आउटले कितना है? 25,938 करोड़ रुपीस। कितने सालों के लिए? पांच सालों के लिए। तो इस स्कीम का पर्पस वो तो मैंने आपको बता दिया, एडवांस्ड ऑटोमेटिव टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए, जीरो एमिशन व्हीकल्स पे फोकस करने के लिए, बैटरी ईवीज जिनका आज बहुत डिमांड हो आने वाले टाइम में, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम हो, इनकी प्रोडक्शन, इनकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में और ज्यादा हो, राइट। तो यहाँ पर ना हुआ क्या है, ये दो चीजें हुई हैं। जो इंसेंटिव स्कीम के लिए दिए जाने हैं, they were appli-, they were, it was applicable from 2022-2023 to financial year 2026-2027, पांच साल का पीरियड। और डिसबर्समेंट जो होना था वो 2023 से शुरू होना था। बस अब क्या किया है अमेंडेड स्कीम के अंदर, एक साल के लिए बढ़ा दिया। सो जो काम 2022-23 का था वो हो गया 23-24 का, और जो डिसबर्समेंट 23-24 से होनी थी वो हो गई 24-25 से। चलिए आगे चलते हैं। Smart 2.0 launched for Ayurveda teaching professionals. तो यहाँ पर आयुर्वेदा शिक्षण, अ, टीचिंग प्रोफेशनल्स के लिए स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया गया है। किसने किया है पहले तो ये देख लो। Central Council for Research in Ayurvedic Science along with National Commission for Indian System of Medicine ने लॉन्च किया स्मार्ट 2.0। फुल फॉर्म क्या है? बहुत important, scope for mainstreaming Ayurveda research among teaching professionals programme. तो बेसिकली इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का पर्पस क्या है? प्रायोरिटी एरियाज में क्लिनिकल स्टडीज को और ज्यादा प्रमोट करना with with Ayurvedic academic institutions या हॉस्पिटल्स अक्रॉस द कंट्री। मैं और सिंपल करती हूँ आपको, तो पहले मैं आपको ये लाइन पढ़ा देती हूँ। To promote robust clinical studies in priority areas of Ayurveda with Ayurvedic with Ayurveda academic institutions या हॉस्पिटल्स अक्रॉस द कंट्री। तो जो हमारे आयुर्वेदा इंस्टीट्यूशंस हैं, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उनके साथ यहाँ पर आप क्लिनिकल स्टडीज को और ज्यादा रोबस्ट करना चाहते हो। देखो, हम बोलते हैं ना जैसे कोविड नाइनटीन में काढ़ा हम लेते थे ये कोविड के टाइम पे कि इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, और जैसे उसमें गिलोय, हल्दी है फॉर एग्जाम्पल, हल्दी एक बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक का काम करती है, लेकिन क्या एविडेंस है? तो इस ऑब्जेक्टिव क्या है इस प्रोग्राम का? इस ऑब्जेक्टिव जो है इस प्रोग्राम का वो है to generate a tangible evidence कि हम डेमोस्ट्रेट कर सकें कि ये आयुर्वेदा इंटरवेंशंस की सेफ्टी, इसकी एफिकेसी, अगर आपके पास एविडेंस है तो आप इसको कहां से कहां और आगे लेके जा सकते हो, है ना। So using this interdisciplinary research methods and translating it into public health care. So objective ये है कि we create, we generate this tangible evidence to demonstrate the efficacy and safety of Ayurveda interventions. ठीक है, कि असर होता है लेकिन एविडेंस चाहिए। ठीक है, अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आत्मनिर्भर भारत उत्सव को इनोग्रेट किया गया कहां पर? भारत मंडपम न्यू दिल्ली के अंदर। इसको किसने होस्ट किया? Department for promotion of industry and internal trade. कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर? कॉमर्स एंड मिनिस्ट्री के अंदर। और यहाँ पर external affairs minister S Jaishankar ji और union commerce minister Piyush Goyal ji ने इनोग्रेट किया आत्मनिर्भर भारत उत्सव। नाम से ही पता चल रहा है हम क्या होना चाहते हैं, आत्मनिर्भर होना चाहते हैं। तो इस उत्सव के अंदर तीन से दस तारीख तक ये रहेगा, जिसमें will showcase, will celebrate the stride made towards self reliance in the country. हम सेल्फ रिलायंट होना चाहते हैं ना, तो वो चीजों को यहाँ पर शोकेस किया जाए, उसको सेलिब्रेट किया जाएगा। नाम से ही पता चल रहा है आत्मनिर्भर भारत उत्सव। और ये पहली बार इस उत्सव के दौरान कुछ अवार्ड्स दिए गए हैं। National one district one product award. हर एक डिस्ट्रिक्ट की अपनी एक एक खासियत होती है, राइट। ऑब्वियसली अगर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है, अगर हम वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें, जिस डिस्ट्रिक्ट की जो खूबी है, जो खासियत है इस प्रोडक्ट को लेके, अगर हम उसको थोड़ा सा और पुश दें तो मार्केट में आ सकते हैं, कहाँ कहाँ नहीं जा सकते हैं उस प्रोडक्ट को लेके। तो अवार्ड्स दिए गए, टोटल 24 अवार्ड्स दिए गए तीन कैटेगरीज के अंदर। पहला है डिस्ट्रिक्ट अवार्ड्स एग्रीकल्चर कैटेगरी में, जिसमें पहली रैंक किस कौन सी डिस्ट्रिक्ट को मिली? अलूरी सीतारामा राजू, जो कि आंध्र प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट है। किसके लिए मिली? अरकू कॉफी के लिए गोल्ड अवार्ड मिला। तो ऐसे ही आपके पास एक लिस्ट है, वन टू थ्री फोर की रैंकिंग है, यहाँ पर स्टेट्स है, ये डिस्ट्रिक्ट्स है और कौन से प्रोडक्ट के लिए मिला, मतलब कौन से प्रोडक्ट के लिए फेमस है और क्या अवार्ड मिला। तो ऐसे हर एक कैटेगरी की है। जैसे district award non agriculture category के अंदर काकीनाडा डिस्ट्रिक्ट जो है आंध्र प्रदेश की, उसको अपनी जामधनी साड़ी के लिए गोल्ड अवार्ड मिला। तो फिर आपके पास चार लिस्ट हैं, ये आप याद कर सकते हो। आगे चलूं तो स्टेट्स में, बड़ी स्टेट्स में कैटेगरी ए के अंदर उत्तर प्रदेश को मिला है गोल्ड अवार्ड, फिर गुजरात, महाराष्ट्र, तो यहाँ पर भी एक लिस्ट है। कैटेगरी बी की जो स्टेट्स हैं, जैसे जम्मू एंड कश्मीर, उसको गोल्ड अवार्ड मिला है। तो ऐसे फिर आपके पास कैटेगरी बी की first ranking, second ranking, third और फोर्थ रैंकिंग की लिस्ट है। मिशन अब्रोड में आपको रैंकिंग्स हैं, जिसके अंदर consulate general of India Vancouver को गोल्ड अवार्ड मिला है, consulate general of India New York को सिल्वर अवार्ड। तो ऐसे वन टू थ्री यहाँ पर भी लिस्ट है, PDF आपके पास होगी, आप याद कर सकते हो।
प्राइम मिनिस्टर ने पार्टिसिपेट किया किसमें? All India conference of director general and inspector generals of police 2023 के अंदर। कहां पर हुई? Rajasthan international centre in Jaipur, sixth और सेवेंथ को। की एजेंडा क्या है इस कॉन्फ्रेंस का? जो भी अभी नए क्रिमिनल लॉज आए हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन के लिए एक रोड मैप लेकर आना, right. Wide range of internal security issues को यहाँ पर डिस्कस करना, और जो भी एआई, डीप फेक जैसे चैलेंजेस ये चीजें पोज कर रही हैं, कैसे उनके साथ डील किया जा सकता है, तो इन फ्यूचरिस्टिक थीम्स पे भी डिस्कशन हुई। ठीक है, आगे चलते हैं। विकसित भारत संकल्प यात्रा के दौरान सरकार ने 1.64 crore Ayushman cards nation wide distribute किए। ये जो यात्रा है, it was flagged off by prime minister Narendra Modi fifteenth of November को। कहां से? खूंटी, झारखंड से। इसका एम क्या है? लोगों को ये अवेयर करवाना कि भैया गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं आउट, मतलब जो भी आपकी वेलफेयर स्कीम्स हैं लोगों को पता नहीं है वो वेलफेयर स्कीम्स, तो लोगों को वो पता चले, वो अवेयरनेस जनरेट हो, तो इसके लिए ये यात्रा लाई गई। इसका एम बेसिकली ये है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अभी तक I hope आपको सारी चीजें क्लियर हो रही हैं। मूविंग अहेड, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 अनाउंस किए गए कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा? Youth affairs and sport, sports, खेल, खेल के लिए तो पता ही है youth affairs and sports ministry होगी। ये जो अवार्ड्स हैं ये जो अवार्डीज हैं उनको दिए जाएंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, एंड एक ऑर्गेनाइज फंक्शन होगा राष्ट्रपति भवन में नाइन्थ ऑफ जनवरी को। तो राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किसी भी कॉर्पोरेट एंटिटी को, एनजीओ को, स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड्स को, स्पोर्ट बॉडीज को, जिन्होंने भी एक अच्छा योगदान दिया है and who have played a visible role sports की प्रमोशन में, स्पोर्ट्स की डेवलपमेंट के लिए, तो उन्हें ये दिया जाएगा। अब यहाँ पर दो कैटेगरीज हैं, identification and nurturing of young talent category के अंदर Jain deemed to be university Bangalore will be awarded. Encouragement to sports through corporate social responsibility category के अंदर उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेट लिमिटेड को ये अवार्ड दिया जाएगा। चलिए जी, फर्स्ट एडिशन ऑफ उत्तर पूर्वी महोत्सव होस्ट किया गया by ministry of development of north eastern region. कहां पर? भारत मंडपम न्यू दिल्ली के अंदर होस्ट किया जाएगा 13 से seventeen of January. North east India का जो रिच डाइवर्सिटी है, जो ट्रेडिशनल आर्ट है, क्राफ्ट है, कल्चर है, उसको शोकेस किया जाएगा इस महोत्सव के अंदर। ठीक है, गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है पृथ्वी विज्ञान स्कीम, जो कि डील करती है एक, it is marking a new era आप लगा सकते हो in the field of understanding earth science, studying the earth science in India. तो मैं आपको बताऊंगी इसमें जो भी ऑनगोइंग स्कीम्स है वो सभी इसी स्कीम के अंदर है। ये मिनिस्ट्री जो इस मिनिस्ट्री से जुड़ी हुई है वो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस। इस पृथ्वी विज्ञान स्कीम से इसकी ओवरऑल कॉस्ट है 4797 crore and this programme spans from 2021 to 2026। ठीक है, इस स्कीम के अंदर जैसे मैंने आपको बताया कुछ सब स्कीम्स हैं जो कि दिस स्कीम इनकम्पासेस, तो वो पांच हैं, आप ये पांच ध्यान कर सकते हो, याद कर सकते हो। जैसे कि अक्रॉस हो गया, ocean services, modelling application, resources and technology, O smart. So ऐसे करके आपके पास पांच सब स्कीम्स हैं ये जो कि इस स्कीम के अंदर हैं। अब रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कुछ नए रेगुलेशंस जो हैं वो इंट्रोड्यूस करे हैं for allocating symbols to these registered तो हैं लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं। तो यहाँ पर तीन वो क्या नए उन्होंने, अ, जो ये आप तीन देख सकते हो, these parties must provide what, तो ये तीन रूल्स हैं। पहला तो पार्टी को क्या करना पड़ेगा, audited account from the last three financial years. You have to provide detailed financial statement that have been officially reviewed by an auditor. तो मतलब कैसा पैसे, कैसे पैसा कमाया, कहाँ स्पेंड किया उन सालों में, वो सब आपको देना पड़ेगा। दूसरी बात, आपको सबमिट करने पड़ेंगे रिकॉर्ड्स, कितना पैसा आपने स्पेंड किया during the two most recent elections, तो आपकी एक्सपेंडिचर स्टेटमेंट आपको देनी पड़ेगी फ्रॉम the last two elections. फिर उसके बाद कोई एक ऑथोराइज्ड ऑफिशियल का from the political party they need to sign the document and you should include the party's application for a symbol. तो बेसिकली सिग्नेचर चाहिए रहेगा of the authorised party official along with their symbol application, right. तो ये तीन चीजें हैं, ये तीन न्यू रेगुलेशंस हैं जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किए हैं for allocating symbols to registered unrecognised political parties. Article कौन सा है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो ग्रांट करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को this authority to register political parties? Article 324 of the Indian Constitution grants ECI the authority. Election Commission of India responsible है for allotment of symbols. Under which order? Basically this is done under the Election Symbols Reservation and Allotment Order 1968. ठीक है, जल जीवन मिशन की बात करते हैं। Jal Jeevan Mission marks a milestone. 14 crore rural households, that is 72.7% now have tap water. तो यहाँ पर over 2 lakh villages and 161 districts are now हर घर जल, हर घर में जल है, हर घर पानी है। 2019 में यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने ये स्कीम को लॉन्च किया था। ये स्कीम कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। जल जीवन मिशन का पर्पस था कि 2024 तक आप ये चाहते हो कि हर एक घर में एडुकेट ड्रिंकिंग वाटर हो, राइट, टैप कनेक्शंस हो जितने भी रूरल इंडिया के हाउस होल्ड्स है वहां पर। और as of today 6 states Goa, Telangana, Haryana, Gujarat, Punjab, Himachal Pradesh और 3 union territories Puducherry, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu and Andaman and Nicobar island ने 100% कवरेज अचीव कर ली है।
Svamitva scheme receives best innovation award at public policy dialogue conclave 2024, जो कि कहाँ हुई? हैदराबाद के अंदर, at Indian schools of businesses Hyderabad. और यहाँ पर इससे जुड़ी हुई मिनिस्ट्री कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज को आ, दिया गया है with this first prize for digital transformation initiatives in land governance through Svamitva scheme. Svamitva scheme के थ्रू आप क्या कर रहे हो? लैंड गवर्नेंस। ये जमीन हमारी है, ये जमीन आपकी है, इस पे इसका नाम है, ये पूरी जो भी इंफॉर्मेशन है, डेटा है, ये एक अगर ऑनलाइन चीजें स्टोर हो जाएंगी तो ये आता है स्वामित्व स्कीम के अंदर, ठीक है। तो स्वामित्व स्कीम को 2023 में अगस्त में गोवा के अंदर आ, इन्हें गोल्ड अवार्ड पहले भी मिला हुआ है स्कीम को for the category of innovative use of technology in e governance for digital transformation. तो आप डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन ही तो लेकर आ रहे हो, प्रॉपर्टी वैलिडेशन के पूरा सॉल्यूशन अब सारा का सारा ऑनलाइन हो गया। तो Svamitva full form survey of villages, villages का survey and mapping with improvise technology in village areas. Launch कब करी गई ये स्कीम? नेशनल पंचायती राज डे के दिन। कब होता है? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल, और वो साल था 2021 जब ये स्कीम लाई गई। इसका एम मैंने आपको बता दिया है, to provide an integrated property validation solution for rural India, ठीक है। Tenth world Tamil economic conference and global economic summit to be held in Chennai ninth और टेंथ ऑफ जनवरी को होगी, और ऑर्गेनाइजर कौन है? Madras development society and world Tamil economic foundation. Simple है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, याद ही करना है। नेशनल न्यूज हो गई है खत्म, अब चलते हैं हमारी स्टेट न्यूज पे। पीएम विश्वकर्मा योजना को इंप्लीमेंट करने वाली पहली यूटी कौन सी है? जम्मू एंड कश्मीर। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। कौन सी मिनिस्ट्री है अपनी? एमएसएमई मिनिस्ट्री है। लॉन्च हुई सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर 2023 में, रिसेंटली लॉन्च स्कीम है। पीएम विश्वकर्मा स्कीम का पर्पस है आर्टिजन्स और क्राफ्ट्स पीपल को सपोर्ट करना, ट्रेनिंग देना। स्टाइपेंड मिलेगा इसके अंदर पांच सौ रुपए पर डे और free modern tool kit worth fifteen thousand for trained Vishwakarmas. पहली यूटी कौन सी है इसको इंप्लीमेंट करने वाली? जे एंड के। गुजरात ने अपना नाम रख दिया, रख, लिख दिया है गिनीज रिकॉर्ड में। सो गुजरात ने तोड़ा गिनीज रिकॉर्ड लार्जेस्ट सूर्य नमस्कार असेंबली। तो बेसिकली परफॉर्म करी गई न्यू ईयर वाले दिन साइमल्टेनियसली 108 प्लेसेस पे गुजरात के अंदर। Venue also included the iconic Modhera sun temple. ठीक है, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए ये सन टेम्पल कहाँ है, तो भी अब आपको पता चल गया गुजरात के अंदर है। आगे चलते हैं। संगीत नाटक अकादमी ने आंध्र प्रदेश के कला दिशा प्रोजेक्ट के लिए कोलैबोरेट किया है किसके साथ? With Kakinada Thota Bal Krishna. So Sangeet Natak Akademi collaborates with Kakinada Thota Bal Krishna. आप इनकी तस्वीर देख सकते हो। किस लिए कोलैबोरेट किया है? फॉर आंध्र प्रदेश कला दिशा प्रोजेक्ट। तो इसके अंदर क्या होगा, जो ये रिनोन्ड लेदर पपेटर हैं काकीनाडा से, जिनका नाम है थोटा बालकृष्णा, वो मेंटर करेंगे टन टेन यंग पपेटर्स को, पपेटियर्स को and preserve the art of leather puppetry. ये जो आप देख रहे हो तो लेदर पपेटरी को ये उस पर काम करते हैं। बेसिकली एक लेदर पपेटर है, काकीनाडा से हैं, और इस कला दिशा प्रोजेक्ट के अंदर ये दस ऐसे यंग बच्चों को बेसिकली जो ये सीखना चाहते हैं उन्हें यहाँ पर सिखाएंगे, ताकि इस आर्ट को ऑब्वियसली प्रिजर्व भी किया जाए। और संगीत नाटक अकेडमी ने इनके साथ कोलैबोरेट किया है आंध्र प्रदेश के कला दिशा प्रोजेक्ट के लिए। ठीक है, हरियाणा के गवर्नर ने लॉन्च किया है cashless health facility for Ayushman Yojana beneficiaries. और यहाँ पर किसके लिए किया है? For government employees and their dependents. Chief minister कौन है आंध्र हरियाणा के? मनोहर लाल खट्टर जी। तो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है स्कीम पायलट बेसिस के अंदर। पहले तो ये फैसिलिटी, ये जो कैशलेस हेल्थ फैसिलिटी जो दी जाती थी वो थी employees from the fisheries and horticulture department, लेकिन अब इसको, इसके कवरेज को बढ़ा दिया गया है और जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उन सबके लिए एक्सटेंड कर दिया है। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना वर्ल्ड की लार्जेस्ट हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है, फुली फाइनेंस्ड बाय गवर्नमेंट। 2018 में फरवरी में ये लॉन्च करी गई थी और इसके अंदर पांच लाख रुपए का सम दिया जाता है for secondary care and tertiary care. Health benefit packages जैसे कि उसमें क्या क्या आता है, surgery, medical and day day to day care treatment और कॉस्ट ऑफ मेडिसिन, डायग्नोस्टिक, तो ये सब कुछ इंक्लूडेड है। आसाम गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया है गुणोत्सव 2024। ये किस लिए है? 40 लाख स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को असेस करने के लिए इन गवर्नमेंट स्कूल्स। तो ये जो गुणोत्सव 2024 है ये कवर करेगा all the government elementary and secondary school in the state, और ये देखेगा कि अच्छा बच्चे में ये लर्निंग गैप है, उसको आइडेंटिफाई करेगा और इंश्योर करेगा कि इन बच्चों को क्वालिटी एडुकेशन मिले विद ग्रेड स्पेसिफिक आउटकम्स, अच्छी ग्रेड भी हो और साथ ही साथ आ, जो लर्निंग गैप है वो पहले देखें, अच्छा ये लर्निंग गैप है, यहाँ पर ये नहीं सीख पा रहे हैं, ये प्रॉब्लम है, तो उनकी परफॉर्मेंस को असेस करने के लिए बेसिकली ये है कि पहले भी ऑर्गेनाइज हो चुका है 2017 के अंदर। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है first on grid solar project, कहां पर? कवरत्ती के अंदर, लक्षद्वीप का पहला सोलर प्रोजेक्ट, ये आप देख सकते हो, डेवलप्ड बाय SECI। और पीएम ने और भी कुछ यहाँ पर प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी फाउंडेशन स्टोन रखी है, इनॉग्रेट हो गए हैं, जिनकी जो वर्थ है that is more than rupees eleven fifty crore in the Kavaratti Lakshadweep. ठीक है, रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ने राजस्थान के साथ एक, आप बोल सकते हो 40 साल तक राजस्थान को बिजली मिलेगी और इसके लिए एक एग्रीमेंट साइन किया है Ratle hydro electric power corporation limited ने। एक power purchase agreement Rajasthan Urja Vikas and IT services limited के साथ इस एग्रीमेंट में वो एंटर कर गए हैं, जिससे राजस्थान को 40 सालों के लिए अगले आने वाले 40 ईयर्स के लिए यहाँ से बिजली दी जाएगी, मिलेगी। और अगर पूछ लिया जाए ये प्रोजेक्ट जो है कौन सी रिवर पर है, चेनाब रिवर पर है, in Kishtwar in Jammu and Kashmir. Inscription देख रहे हो ये, ये tenth century Kadamba inscription basically उस, अ, कदम्बा पीरियड से ये बिलोंग करती है। It was unveiled, it was discovered कहां पर? महादेव टेम्पल के अंदर इन गोवा। ठीक है, तो इसको इस इंस्क्रिप्शन पे देखो ये लिखा हुआ है कुछ कुछ, इसको स्टडी किसने किया है? टी मुरुगेशी, एक रिटायर्ड एसोसिएट प्रोफेसर है उडुपी डिस्ट्रिक्ट से, उन्होंने स्टडी किया इस इंस्क्रिप्शन को। एंड संस्कृत और Kannada were the official languages of Kadambas of Goa. Chief guest कौन होंगे वाइब्रेंट गुजरात समिट के? चेक के पीएम रहेंगे chief guest vibrant Gujarat summit के। और थीम क्या है? Gateway to the future. आगे बढ़ते हैं, ये कुछ रीनेम्ड एयरपोर्ट्स हैं। तो यूनियन कैबिनेट ने जो प्रपोजल था to rename Ayodhya airport as, क्या नाम रखना है? महर्षि, महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट अयोध्या धाम। अगर आपने, अ, जो 2023 की मंथली कैटेगरी की जो न्यूज़ चल रही है उसमें भी मैंने ये कवर किया था। तो यहाँ पर मैं आपको और भी कुछ रीनेम्ड जो एयरपोर्ट्स हैं वो बता देती हूँ। Previously renamed airports, Mopa airport renamed as Manohar international airport, Chandigarh airport को रीनेम करके क्या किया? Shaheed Bhagat Singh international airport, Navi Mumbai international airport को रीनेम करके किया है DB Patil international airport. IIT Hyderabad to host I Inventive 2024। तो it will host this second edition of, कौन सी मिनिस्ट्री से जुड़ी हुई है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का ये इवेंट है। नाइनटीन्थ और ट्वेंटिएथ जनवरी को ये होगा, जिसके अंदर पार्टिसिपेंट्स 23 आईआईटी से, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जैसे कि NIT, IISc Bangalore, top 50 I N R, NIRF ranked engineering institution से यहाँ पर आएंगे। जो भी उन्होंने एकेडमिक वर्क किया है और साथ साथ जो इंडस्ट्री स्टेक होल्डर्स हैं तो वहां पर they will present that. तो एकेडमिशियंस भी और इंडस्ट्री स्टेक होल्डर्स भी यहाँ पर एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो गया जहां वो लोग अपनी, अ, डिस्कशंस को आगे लेके जा सकते हैं एंड they will present जो भी आपने काम करा है तो वहां पर वो सब दिखा सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। Mega north India startup expo inaugurate किया गया कहां पर? कठुआ, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, बाय वीपी जगदीप धनखड़ जी। थीम क्या है? Emerging startup trends in north India.
एक बोलते हैं ना, don't be a job seeker now, be a job provider. अब जॉब ढूंढो मत, जॉब देने का सोचो। तो ये बात है स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए। Total of 25 startups north India से दे शोकेस देयर इनोवेशन, अपने प्रोडक्ट्स को उन्होंने शोकेस किया in this mega expo. Twenty ninth international yoga festival 4 January से 7 जनवरी तक ऑर्गेनाइज किया गया पुडुचेरी के अंदर। इंटरनेशनल योगा डे कब होता है? ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को, हर साल होता है, ठीक है। पुडुचेरी के गवर्नर तमिलसाई सौंदरराजन, ठीक है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने और यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने लॉन्च किया है PM Shri schools in the state. तो यहाँ पर 1753 स्कूल्स उत्तर प्रदेश के अंदर उनको सिलेक्ट किया गया है for this PM schools for rising India योजना। पहले फेज में of this PM Shri initiative, it covers how many government schools? 928 government schools will be upgraded in Uttar Pradesh. तो फर्स्ट फेज के अंदर अभी तक ये नहीं समझ आया होगा ना कि ये पीएम श्री क्या है। 2022 में सेवेंथ ऑफ सितंबर को कैबिनेट ने ये स्कीम, स्कीम अप्रूव करी। पीएम श्री स्कूल एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड इनिशिएटिव है सरकार का, जिसके अंदर इसका एम है टू एस्टैब्लिश कितने schools? 14,500 schools under central government, state, UT government, local bodies. तो ये जो प्रोग्राम है ये चाहता है कि ऐसे स्कूल्स हो जहां पर आप एक इंक्लूसिव एनवायरनमेंट, एक नर्चरिंग लर्निंग एनवायरनमेंट दें जिसमें कॉम्प्रिहेंसिव फैसिलिटीज हो हर एक बच्चे के लिए। और ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को these schools will showcase the implementation of this policy. इस पूरे प्रोजेक्ट की cost 27360 crore. It will be spread over a period of how many years? 5 year, 2022-23 से 2026-2027 तक, जिसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी स्टेट्स की, यूटीज की, to continue to maintain the benchmark. जो भी इन स्कूल्स ने अचीव किया है उसको आगे तक लेकर जाना फिर उस स्टेट की और उस यूटी की जिम्मेदारी होगी। इनकी तस्वीर देख सकते हो, बहुत ही घूर रहे हैं ये। इनका नाम है हॉग डियर। ये पहली बार स्पॉट किए गए हैं चिला रेंज में of Uttarakhand Rajaji tiger reserve. Hog deer को पद भी बोला जाता है, एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर और प्रोटेक्टेड है under Indian wild life protection act of 1972। Rajaji tiger reserve आपको देहरादून के पास देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर पड़ता है। देहरादून हो गया, हरिद्वार और पौड़ी गढ़वाल, ये जो तीन डिस्ट्रिक्ट्स है ना राजाजी नेशनल पार्क इनको कवर करता है। And the tiger reserve is spread over these three districts. ये शिवालिक रेंज के फुट हिल्स पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। GI tags for over 17 products from Odisha, Arunachal Pradesh, West Bengal and J&K। तो यहाँ पर ना आपके सामने एक लिस्ट है कि अच्छा ओडिशा के लिए इन इनको जीआई टैग मिला है, और ये बस आपको सीधा सीधा रट्टा मारना है। आपसे पूछा जाएगा ये जो प्रोडक्ट है इसको जीआई टैग मिला है कौन से स्टेट का है, राइट। तो ओडिशा की लिस्ट आपके सामने है। लांजिया सोरा पेंटिंग, डोगरिया कोट शॉल, खजूरी गुड़, नयागढ़ कंटेमुंडी ब्रिंजल, धेनकानाल मागजी, और सिमलीपाल कई चटनी, कोरापुट कलाजीरा चावल, तो ये जो है उड़ीसा के जीआई टैग के, जीआई टैग जिनको मिला है वो प्रोडक्ट्स है उड़ीसा से हैं। सॉर्टेड है। आगे बढ़ते हैं, अरुणाचल प्रदेश के आप देख सकते हो वांचो वुडन क्राफ्ट, और यहाँ पर एक जिंजर है आदि ककेरी के आ, केकिर, आदि केकिर जिंजर, अदरक चाय में डाल के पीना सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है। वेस्ट बंगाल के जीआई टैग्स तंगेल साड़ी, गारद साड़ी, कोरियल साड़ी, और उसके बाद यहाँ पर चावल है that is कलोनोनिया चावल और सुंदरबन शहद। तो ये कुछ वेस्ट बंगाल के जीआई टैग हैं। गुजरात का कच्ची खारिक डेट्स, और यहाँ पर रामबन अनारदाना जम्मू एंड कश्मीर का जीआई टैग है। ये हो गए जीआई टैग की लिस्ट। अब आगे बढ़ते हैं, Tamil Nadu kicks off first Jallikattu event of the year. तो पहले जलीकट्टू मतलब इस साल का जलीकट्टू इवेंट तमिलनाडु के अंदर शुरुआत हो चुकी है। जलीकट्टू एक ट्रेडिशनल बुल टेमिंग स्पोर्ट है, टेमिंग स्पोर्ट है जो कि अभी जो बिगिन कहां पर हुआ है तो वो आप देख सकते हो, एक विलेज है that is Thechankurichi village in Pudukkottai, तो वहां पर ये इसकी शुरुआत हो चुकी है जलीकट्टू इवेंट। अगर आपसे पूछ लिया जाए कौन सी स्टेट का है फेमस, तमिलनाडु से जुड़ा हुआ है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया है mobile app of state information commission. तो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का मोबाइल ऐप लॉन्च किया है और ये यूपी पहली स्टेट है कंट्री के अंदर जहां का उनका खुद का जो इंफॉर्मेशन कमीशन है उनके पास they will have its own software and app for the redressal of complaints. तो यहाँ पर ई फाइलिंग और ऑनलाइन हियरिंग ऑफ कंप्लेंट्स जो है वो हो सकती है। मोबाइल ऐप उनका खुद का यूपी के सीएम ने लॉन्च किया है। इंटरनेशनल न्यूज पर चलते हैं। अभी इस हफ्ते में जो इंटरनेशनल न्यूज रही हैं ये हैं रशियन के, रशिया के व्लादिमीर पुतिन जी और Russia 2024 BRICS chairmanship, Russia basically BRICS 2024 की चेयरमैनशिप एज्यूम करेगी 2024 की, फ्रॉम फर्स्ट ऑफ जनवरी शुरू हो चुकी। थीम जो उन्होंने मोटो शेयर किया है इस बार वो है strengthening multilateralism for equitable global development and security. Sixteenth BRICS summit will be held in Kazan Russia in October 2024। तो रशिया में भी कहां पर ये सिक्सटींथ ब्रिक्स समिट होगी और साथ ही साथ मोटो वो आपको ध्यान में रखना है। ब्रिक्स में कितने कंट्रीज आती हैं? पहले तो ब्रिक्स में अपना ये Brazil, Russia, India, China, South Africa, लेकिन अब और भी कंट्रीज ने ज्वाइन कर लिया है एज न्यू फुल मेंबर्स, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, सवाल बन सकता है। Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, UAE ने भी ब्रिक्स को ज्वाइन कर लिया है। ब्रिक्स का हेडक्वार्टर शंघाई चाइना के अंदर। पहली ब्रिक्स समिट 2009 में हुई थी रशिया के अंदर। फिफ्टींथ, ये तो सिक्सटींथ है जो अब होगी, इससे पहले वाली फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट कहाँ हुई थी? जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, तो ये हुई थी फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट। ठीक है। World Economic Forum, fifty fourth World Economic Forum की मीटिंग 15 से 19 जनवरी होगी। कहां पर? डेवोस क्लॉस्टर स्विट्जरलैंड के अंदर। थीम क्या रहेगी? From lab to life, science in action.
ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, आप सबने जी ट्वेंटी समिट पूरी अच्छे से पढ़ी होगी क्योंकि जी ट्वेंटी समिट इंडिया ने इस बार होस्ट करी थी। सो, यहाँ पर जी ट्वेंटी समिट के दौरान ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस हमारे ही प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया था। बायोफ्यूल्स हम क्या चाहते हैं, इंपोर्ट कम हो, ये ग्रीन हाउस गैस एमिशंस इतना जो हम कर रहे हैं वो कम हो। तो ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस ने अट्रैक्ट किया है, इसमें 22 नेशन और 12 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और जुड़ी हैं। ये एक इंडिया लेड इनिशिएटिव है तो इंपॉर्टेंट हो जाता है बायोफ्यूल्स की अडॉप्शन को और ज्यादा फैसिलिटेट करने के लिए। तो यहाँ पर it will bring together biggest consumers, producers. Initiative यही है कि बायोफ्यूल्स को एक पोजीशन मिले as a key to energy transition, क्योंकि अब हम एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ मुड़ रहे हैं फॉसिल फ्यूल से, और इसमें फिर जॉब, इकोनॉमिक ग्रोथ और हो। इंडिया की बात करूं तो India third largest energy consumer है, third largest consumer of oil, third largest LPG consumer, कितना कितना कंज्यूम करते हैं, पॉपुलेशन भी है, fourth largest LNG importer, fourth largest refiner and fourth largest automobile market in the world also. Nepal ने एक लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट साइन किया है इंडिया के साथ अगले 10 सालों के लिए। वो एग्रीमेंट क्या है? For the export of 10,000 megawatt of power. So ये जो पावर एक्सपोर्ट एग्रीमेंट है ये साइन हुआ during the seventh meeting of Nepal India joint commission जो कि हुई काठमांडू में। Thirty fifth Palm Spring International Film Festival कहां पर? कैलिफोर्निया के अंदर। वहां पर इंडिया की दो जो फिल्म्स हैं मिसेस एंड सुमो दीदी फीचर करी जाएंगी, फीचर मतलब प्रीमियर होंगी। और यहाँ पर सुमो दीदी जो है वो बेस्ड है on the life of Hetal Dave, जो कि India first and only professional sumo wrestler है। ठीक है, स्पोर्ट्स कैटेगरी पे चलते हैं अब। Hockey five world cup, hockey five world cup में मैं आपको बताऊंगी यहाँ पर पांच पांच लोग होंगे। तो ये जो है जो टीम्स होंगी उनके यहाँ पर बता रखे हैं कि विमेन की टीम और मेन की टीम को कौन लीड करेगा। अब जैसे विमेन की टीम को लीड करने के लिए है रजनी एतिमारपू और मेन की टीम को लीड करने के लिए है सिम, सिमरनजीत सिंह जी। ठीक है जी, तो यहाँ पर ये ट्वेंटी फोर्थ और थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी ये टाइम फ्रेम रहेगा जहां पर हॉकी फाइव वर्ल्ड कप का इनॉग्रल होगा and it will be held in Muscat Oman. Hockey five the shortened format of traditional eleven a side game, इसके अंदर फाइव प्लेयर्स होंगे पर टीम, तभी five. Men's chess candidates 2024 tournament, तो ये जो प्रेस्टीजियस कैंडिडेट टूर्नामेंट है जो टोरंटो कनाडा के अंदर होगी इस साल अप्रैल में, तो वहां पर Gukesh became the third Indian to make the candidates tournament और उन्होंने ज्वाइन किया है किसको? आर प्रज्ञानंदा एंड विदित गुजराती। तो ये पहली बार होने जा रहा है हिस्ट्री के अंदर कि तीन Indians are playing the men's chess candidates 2024 tournament. Sports category से यहाँ पर जो क्रिकेट्स के बहुत बड़े बड़े फैन हैं उन्हें तो पता होगा, डेविड वार्नर ने अनाउंस करी है अपनी retirement from one day international cricket और ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, Australian origin, Australian batter.
आगे बढ़ते हैं। India's first ever multi sport beach games commenced at beach है घोघला बीच, कहां पर? इन दीव यूनियन टेरिटरी। तो यहां पर more than 1200 players across 20 states and union territories participate करेंगे। थीम होगी dolphins and the opening ceremony जो है इस बीच गेम की, इट विल बी कहां पर होगी? एट घोघला बीच दीव के अंदर, और क्लोजिंग सेरेमनी होगी एट आईएनएस खुकरी मेमोरियल। तो इस बेसिकली इस दौरान आठ डिफरेंट स्पोर्ट्स इंक्लूड किए गए हैं इन बीच गेम्स में, जैसे सी स्विमिंग हो गया, बीच सोकर हो गया, बीच बॉक्सिंग हो गया, राइट, बीच कबड्डी हो गया। तो ऐसे करके आठ अलग अलग स्पोर्ट्स को इंक्लूड किया गया है। Moving ahead, science and technology से पहले यहाँ पर ना जिनकी साइंस ऐसा लगता है हमारी साइंस स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपको टेंशन नहीं लेना, आपको किसी साइंस में पीएचडी नहीं करनी है, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है बेस्ड ऑन कि अच्छा ऐसे सवाल पूछा जा सकता है। कैसे पता चलता है कि ऐसे सवाल पूछा जा सकता है? आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वहां के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लो, सॉर्टेड है। मिशन है XRISM mission, X R I S M mission unveils debut X-ray image of the cosmos. तो इस मिशन ने ब्रह्मांड की पहली एक्सरे छवि का अनावरण किया है। तो एक्सरे इमेज ऑफ कॉस्मोस ये बेसिकली इस मिशन से पहली देखने को मिली है। 2023 के अंदर सेवेंथ ऑफ सितंबर को ये मिशन लॉन्च किया गया था। This mission, the mission team revealed an image of hundred of galaxies. और ये जॉइंट मिशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसका जब जॉइंट मिशन है ये? जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी का और नासा का। वो आपको डाल देंगे अच्छा इसरो भी है, नहीं, ये जापान और नासा का मिशन है, ठीक है जी। तो कि मिशन का पर्पस आपको पता चल गया, to investigate celestial X-ray objects in the universe. कैसे? Through imaging and high resolution spectroscopy. ISRO का, अब इसरो पे चलते हैं। इसरो का पहला sun mission successfully injected into the final orbit. हम बात कर रहे हैं आदित्य एल वन की। ये भी 2023 में सितंबर के मंथ में ही लॉन्च हुआ था, सेकेंड ऑफ सितंबर को। इस मिशन का पर्पस क्या है? To observe sun's corona and understands it extreme heat from halo orbit. तो बेसिकली सन से एसोसिएटेड है, to observe the sun's corona, इतना ही आपसे पूछा जाएगा। इसरो का पीएसएलवी सी फिफ्टी एट ने, इसरो के पीएसएलवी सी फिफ्टी एट ने लॉन्च करी है क्या? XPoSat mission successfully. XPoSat full form X-ray polarimeter satellite. तो PSLV C fifty eight X-ray polarimeter satellite successfully launch हो गई 2024 को। कहां से? Satish Dhawan space centre Sriharikota. It was the sixtieth mission of PSLV. XPoSat जो है ये इंडिया की पहली साइंटिफिक सैटेलाइट है। क्या करेगी? ये मेजर करेगी पोलराइजेशन ऑफ एक्सरेज, जो सेलेस्टियल सोर्सेज से जो एक्सरे आती हैं उनकी जो पोलराइजेशन होती है मैग्नेटिक फील्ड के चलते, तो वहां पर उसको मेजर करना। तो बेसिकली सैटेलाइट स्टडी करेगी एक्सरे एमिशंस को from celestial objects like black holes. Black holes की स्टडी, न्यूट्रॉन स्टार्स की स्टडी, इसलिए है ये। क्या इंडिया पहली कंट्री है in the world for this? नहीं, इंडिया सेकेंड कंट्री है in the world after United States to send a specialised astronomy observatory to study black holes. तो इंडिया दूसरे नंबर पे है, पहला करने वाली ऐसे यूएसए बनी है वो country. NASA Juno spacecraft, तो जूनो स्पेसक्राफ्ट 2011 में लॉन्च किया गया था। किस लिए लॉन्च किया गया था? To study Jupiter's composition, gravity field, magnetic field and polar magnetosphere. अब हुआ क्या है, न्यूज में क्यों है? क्योंकि नासा का यही जूनो स्पेसक्राफ्ट ने रिवील करी है close images of Jupiter's volcanic moon Io. तो बस ये ध्यान में रखना है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। ये आपको दिख रहा होगा स्पेस एक्स। स्पेस एक्स ने क्या लॉन्च किया है? First direct to cell Starlink satellite. देखो स्पेस एक्स ने ना recently 21 new Starlink satellites into the space भेजी हैं। स्पेशल क्या है इसमें? फीचर है, आपको दिख रहा है डायरेक्ट टू सेल। इसका मतलब क्या है? They have the advance technology on board. आप ऐसे सोच लो एक kind of like cellphone tower space में है सैटेलाइट। आप ऐसे रिमोट एरियाज में चले जाते हो, सिग्नल नहीं आता, ढूंढते रहते हो, तो इन सैटेलाइट्स के चलते you will be able to connect your phone directly to space based network, right. मतलब आप सोचो ऐसा कि आप एक ऐसे एरिया में जहां पर रेगुलर सेल सर्विस काम नहीं करती है, तो इन स्टारलिंक सैटेलाइट से वो गैप्स फिल होते हैं। तो आने वाले टाइम में जैसे रेगुलर सेल सर्विस प्रोवाइडर्स जो हैं, they might team up with Starlink. किस लिए? ताकि आपको एक रिलायबल कनेक्शन ऑफर करा जाए ऐसे प्लेसेस में भी जहां पर यूजुअली बहुत दिक्कत होती है to get a signal, right. तो it's like extending your cellphone coverage with the help of satellites in space. Sorted है, स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। आईआईएसआर फुल फॉर्म क्या है? Indian Institute of Spices Research. Headquarter कहाँ है? कोझिकोड के अंदर। इन्होंने क्या किया है? इन्होंने डेवलप किया है new granular lime based biopesticide. Biopesticide, pesticides, लेकिन बायोपेस्टिसाइड्स केमिकल्स नहीं है इसके अंदर, और ये डेवलप किया है आईआईएसआर ने। Successfully develop this new granular lime based trichoderma formulation Tricolime. So ये लाइम बेस्ड फॉर्मुलेशन जो है ये सॉइल एसिडिटी को न्यूट्रलाइज कर देता है, प्लांट की ग्रोथ को प्रमोट करेगा, और ये सारे इसके एप्लीकेशन है। किसने डेवलप किया है ये याद में रखना, और आईआईएसआर का हेडक्वार्टर कहाँ है वो। ISRO successfully test polymer electrolyte membrane fuel cell on, अभी हमने पढ़ा था ना पीएसएलवी सी फिफ्टी एट, और उसी में ही on PSLV C fifty eight orbital platform POM three. तो फोर्थ स्टेज ऑफ पीएसएलवी, जिसको हम पी एस फोर भी बोलते हैं, उसको पोम थ्री बोला जाता है, पोम थ्री भी बोलते हैं अगर आपसे पूछ लिया जाए। फुल फॉर्म है PSLV orbital experimental module three. So यहां पर इसरो ने क्या किया है? इसरो ने टेस्ट किया है इस फ्यूल सेल को। इस एक्सपेरिमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या था? हम ये असेस करना चाहते थे कि अगर ये फ्यूल सेल, क्या ये फ्यूल सेल स्पेस के अंदर ऑपरेशन करता है या नहीं करता है, ताकि अगर आगे जाके जो भी हमारे फ्यूचर मिशंस होंगे तो क्या हम इसको यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर XPoSat, a satellite that was intended to study black holes and neutron stars was launched by ISRO, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। ठीक है जी, अब चलते हैं डिफेंस कैटेगरी की न्यूज पे। डेजर्ट साइक्लोन 2024, ये एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और यूएई के बीच की, जो कि शेड्यूल्ड है to take place in Rajasthan. तो ये पहली मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और यूएई की। इंडिया और यूएई की जॉइंट एयरफोर्स एक्सरसाइज हो चुकी है पहले, वो हुई थी अबू धाबी में 2008 में। ये टर्म ध्यान में रखना, ये मिलिट्री है, यहाँ कंफ्यूज मत होना क्योंकि ये पहली मिलिट्री एक्सरसाइज है और ये सेकेंड जनवरी से फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक होगी राजस्थान के अंदर। राजनाथ सिंह जी ने लॉन्च किया है India's first all girls Sainik school, कहां पर? वृंदावन के अंदर। और इसके अंदर एस्टेब्लिश किए जाएंगे 100 न्यू सैनिक स्कूल्स, एक पार्टनरशिप मोड में होगा NGOs, private, state government schools के साथ, एंड जिसमें से 42 हैव बीन सेटअप। ठीक है, इंडेक्स और रैंकिंग्स पे आ जाते हैं। India records 9.3 lakh cancer death और इसी के साथ साथ it is ranking second highest in Asia Lancet study. So according to the new study published in the Lancet Regional Health South East Asia journal के हिसाब से India registered 12 lakh new cancer cases, 9.3 lakh lakh death और इसी के साथ वो बन गया है second highest contributor to the disease burden in Asia China के बाद। तो चाइना, इंडिया और जापान ये तीन लीडिंग कंट्रीज हैं एशिया के अंदर in terms of new cases and deaths in this cancer. Hyderabad वो फिफ्थ सिटी है फॉर विमेन, that is जो बहुत इंक्लूसिव है और विमेन्स के लिए, एंड फिफ्थ है तो मतलब टॉप फाइव कौन सी है फॉर विमेन? चेन्नई, बैंगलोर, पुणे, मुंबई और फिर हैदराबाद हो गया फिफ्थ। ये जो इंडेक्स है आप किस बेसिस पे कह रहे हो? एक इंडेक्स आया, इंडेक्स किसने रिलीज किया? अवतार ग्रुप ने, राइट। तो which advocates for work place inclusion and diversity. तो ये इंडेक्स तीन पिलर्स पे बेस्ड है, पिलर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, तीन pillars, industrial inclusion, social inclusion और सिटीजन एक्सपीरियंस के बेसिस पे ये बात हो रही है। अब चलते हैं बैंकिंग से रिलेटेड न्यूज है। National Statistical Office, according to NSO, under the which ministry? Ministry of Statistics and Program Implementation. Indian economy current financial year में ग्रो करेगी एट 7.3%, सॉर्टेड है, ठीक है। उसके बाद फ्रांस एएफडी, जर्मनी का केएफडब्ल्यू बैंक, ये क्या करेंगे? ये प्रोवाइड करेंगे लोन, 100 मिलियन यूरो लोन, किस लिए? इंडिया के अमृत अर्बन मिशन के लिए। अब रही बात इस पर्टिकुलर मिशन की, 2000 पहली बात 2015 में लॉन्च हुआ, दूसरी बात housing and urban affairs ministry है, तीसरी बात अमृत मिशन की बात कर रही हूं मैं ये अभी। इसका पर्पस था टू इंश्योर कि हर घर में it should have access to tap with assured supply of water और सीवरेज कनेक्शन। फिर आया अमृत 2.0।
सेकेंड फेज आया इसका जिसका टारगेट था सीवेज और सेप्टिक मैनेजमेंट, उसको इंप्रूव किया जाए, अपनी सिटीज को वाटर सेफ सिटीज बनाना और इंश्योर करना there are no sewage drains anywhere in our rivers. So ये जो अमृत 2.0 है ना, it aims at providing 100% coverage of water supply to all the households in 4700 urban local bodies by providing 2.68 crore tap connections. और साथ ही साथ इसके अलावा 100% coverage of sewerage and septage in 500 Amrut cities, right. तो ये है अमृत 2.0 का एम। शॉर्ट न्यूज देख लेते हैं। National youth sports festival to be held on the occasion of national youth day twelfth of January को नासिक के अंदर। आईआईटी दिल्ली टीम ने क्रिएट किया है इंडिया का पहला high resolution landslide risk map, that is Indian landslide susceptibility map. उसके बाद six NABARD crafts mela commences in Vijayawada, Andhra Pradesh. A band जिसके अंदर 45 गर्ल्स होंगी फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट, वो पार्टिसिपेट करेंगी in NCC Republic Day camp 2024 पहली बार। Western Railway celebrate the completion of its 125 years, right. और गीतिका मेहता का नाम ध्यान में रखना है, she is appointed as managing director at Nivea India. फिर उसके बाद शॉर्ट न्यूज के अंदर ही है, दो और न्यूज है। अनहद सिंह क्लिंचेस क्या 2023 Scottish junior open girls under 19 squash title in Edinburgh. Lionel Messi iconic number 10 Argentina jersey to be retired. तो बेसिकली होता क्या है कि जो रिटायरमेंट होती है of a jersey number, it typically occurs at एक सिंबॉलिक जेस्चर है to honour a legendary player जिन्होंने इतने लंबे समय तक, एक सिग्निफिकेंट पीरियड तक who has worn that number, है ना। तो एक ट्रिब्यूट है to the players contribution to the team, तो इसलिए यहाँ पर आपको ये नंबर 10 ध्यान में रखना है। So Lionel Messi is iconic number 10 Argentina jersey to be retired. फिर उसके बाद राजस्थान सीएम कौन है, भजन लाल शर्मा ने अनाउंस किया है कि स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी domestic LPG cylinders at a subsidised rate, subsidised rate क्या है 450 रुपीज फर्स्ट ऑफ जनवरी से फॉर बीपीएल उज्ज्वला योजना। सेंटर ने डिक्लेयर किया है तहरीक हुर्रियत जम्मू एंड कश्मीर जे एंड के एक unlawful association under which act UAPA. Sorted है। अब चलते हैं हमारी रिवीजन पे। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर कह रहा है कि इसमें से वो कौन सा नाम है who has sculpted the idol of Lord Ram that is chosen for installation at Ayodhya temple. Ayodhya मंदिर में स्थापना के लिए चुनी गई भगवान राम की मूर्ति किसने बनाई है? नाम ध्यान में रखिएगा, अरुण योगीराज, ऑप्शन ए। उसी के साथ अगला हमने एम एस स्वामीनाथन अवार्ड के बारे में पढ़ा था। Who has been honoured with this award for the contribution in agronomy?
Professor B R Kamboj. Prime Minister Narendra Modi recently addressed convocation in this particular university, Bharathidasan University. ये कहां पर सिचुएटेड है, कौन सी स्टेट में है ये यूनिवर्सिटी? तमिलनाडु के अंदर है। किसको सिलेक्ट किया गया है फॉर नेशनल यूथ अवार्ड 2024? Pisati Bharat, option A. अगला सवाल, डेविड वार्नर जो कि जिन्होंने अपनी रिटायरमेंट अनाउंस करी है from one day international cricket, ये कौन सी कंट्री से जुड़े हुए हैं? ऑस्ट्रेलिया से, option C. Moving ahead, Ved Prakash Nanda, who has born an Indian American, who was an Indian American, passed away recently. He received Padma Bhushan in 2018 in the field of, in the field of literature and education. मैंने आपको बताया था ना उनका कंट्रीब्यूशन कौन-कौन सी फील्ड में रहा है, आप वहां से लिंक कर सकते हो। Who recently assumed office as the 30th flag officer commanding in chief of Southern Naval Command? Vice Admiral V Srinivas. Revision है, अभी हमने सारा किया है, अब क्वेश्चंस के थ्रू आपको 2 या 3 सेकंड लगने चाहिए हार्डली, वो भी क्योंकि अभी अभी पढ़ा है। किसको अपॉइंट किया गया है as the chairman of 16th Finance Commission of India? Doctor Arvind Panagariya ji. Which phase of Sagar Pari-, uh, Parikrama event is being organized from 1st January to 6th January? Phase 10, option B. Moving ahead, Desert Cyclone एक joint military exercise है जो कि शेड्यूल्ड इन राजस्थान, इंडिया और दोनों कौन सी दूसरी कंट्री के बीच में? सही है, यूएई। अच्छा, अगला तो आंसर आपके सामने ही है। Samvid Gurukulam, Gurukulam girls Sainik school, India's first all girls Sainik school is launch, कौन सी स्टेट में? उत्तर प्रदेश के अंदर। Which Indian state is undertaking a pioneer project to reintroduce captive bred wolves into the wild? कौन सा भारतीय राज्य बंदी भेड़ियों को जंगल में फिर से लाने के लिए एक प्रोजेक्ट, अ, चला रहा है, और वो है गुजरात। ठीक है, इसमें से वो कौन सी स्टेट है that has broken the Guinness record for largest Surya Namaskar assembly? अरे भैया Gujarat, option A. Moving ahead, कौन सी यूटी है जिसने पहले, पहली यूटी बन गई है टू इंप्लीमेंट पीएम विश्वकर्मा योजना? हम्म, Jammu and Kashmir, option B. Then you have कौन सी कंट्री अज्यूम करेगी ब्रिक्स 2024 चेयरमैनशिप? रशिया। ब्रिक्स में कितने मेंबर्स हैं? कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, हमने अभी अभी पढ़ा है। ठीक है, Who published the coffee table book Srirangam, the Resplendent Kingdom of Rangaraj? Hind he Hindu Group of Publication, तो option A. Which organization launched first direct to cell Starlink satellite? SpaceX.
अभी देखा था। फिर उसके बाद आता है among the following countries which one did not reportedly join BRICS as a new member. इसीलिए बोल रही हूं कि ब्रिक्स की सारे मेंबर कंट्रीज के नाम याद होने चाहिए। अभी बता देती हूं, आंसर है South Korea. South Korea did not join BRICS as a new member. ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे, आप मुझे आंसर करोगे कमेंट सेक्शन के अंदर। Who has assumed charge as the official spokesperson of Ministry of External Affairs, right? तो यहां पर आपके पास है, अच्छा चलो इसका जवाब मैं आपको दे देती हूँ, आंसर इज रणधीर जायसवाल। तो who assume charge as the official spokesperson ministry, मैंने आपको लिस्ट दी थी ना, वो लिस्ट आप याद में रख लेना। Where will the All India Conference of Director General and Inspector General of Police 2023 be held? कहां पर होगी ये कॉन्फ्रेंस? हमने अभी डिस्कस किया कहां हुई ये कॉन्फ्रेंस, जयपुर में, ठीक है जी। Who recently assumed the position of flag officer commanding in chief of Western Naval Command? Southern, Eastern, Western सारी पता होनी चाहिए। Vice Admiral Sanjay Jasjeet Singh. India की first ever multi sport beach games commenced recently at which beach? Ghoghla Beach in Diu. Which state government is conducting Gunotsav 2024 program? ये किस लिए है? To assess 40 lakh students in government schools. Answer is Assam. 850 megawatt Ratle hydroelectric project is located in which union territory? Jammu and Kashmir, है ना। इसे रिवर कौन सी जुड़ी हुई थी याद है? चेनाब रिवर, चेनाब नदी, ठीक है। Which state got GI tag for this painting, Lanjia Saora painting? और वो मिला उड़ीसा को। उड़ीसा की पूरी लिस्ट मैंने आपको दिखा दी है। Endangered hog deer was recently spotted in the Chilla range of which national park? अपना Rajaji national park. Which state holds GI tag for this particular project? Kutchi Kharek. Picture दिखाई थी, गुजरात। 29th International Yoga Festival being organized in, चार ऑप्शंस हैं आपके पास and answer is Puducherry. Then you have, ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, in which state were the recent Paleolithic quartzite tools discovered? कहां पर अभी recently Paleolithic quartzite tool discover हुए हैं? वो है अपना ऑप्शन बी, तेलंगाना के अंदर, मुलुगु डिस्ट्रिक्ट के अंदर। Who among the following has become Maharashtra's first women director general of police? ये आपका क्वेश्चन ऑफ डे है, इसका आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो I will be waiting for your answers and do give me the answers. Now this is your mentor Arzoo Kakkar signing off for today. Will meet you with other sessions. Till then take care, good luck, happy learning, all the best, thank you.